Welcome to AS_POINT_PCS। मैं चंदन प्रसाद। आज की इस वीडियो में 1 से 7 जून 2020 के झारखंड रिलेटेड करंट अफेयर्स के वस्तुनिष्ठ प्रश्न MCQs के टाइप को डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध होगा। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए हैं तो जरूर ज्वाइन करें, वहां पर सारे पीडीएफ और नोटिस और बहुत सारे अदर अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। साथ ही अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। आज का पहला प्रश्न है आपका, झारखंड सरकार द्वारा वन रोपण के क्षेत्र में बेहतर कार्य के लिए किस समिति को प्रथम पुरस्कार मिला है? ऑप्शन है आपका पहला कुजू वन समिति, दूसरा है आपका सिधवार कला वन समिति, तीसरा है आपका साडम वन समिति और चौथा है आपका उपयुक्त सभी। हाल ही में झारखंड सरकार के द्वारा वनरोपण के क्षेत्र में बेहतर कार्य के लिए कुजू वन समिति को 3 लाख रुपए का प्रथम पुरस्कार मिला है। जिस वन समिति को यह कार्य दिया गया था ग्राम सभा के माध्यम से पारित कराकर ये खर्च करेगा। इसमें आपका वन क्षेत्र में देखरेख करना वन विभाग द्वारा किया जाता है और साथ ही आपका जो उनका मूल्यांकन किया जाता है और साथ ही आपका उनको प्रोत्साहित भी किया जाता है, तो इसीलिए यह फंड उन्हें दिया गया है। दूसरा जो पुरस्कार मिला है आपका रामगढ़ के सिधवार कला वन समिति को 2 लाख रुपए। तीसरा पुरस्कार जो मिला है आपका गोला प्रखंड के साडम वन समिति को 1 लाख रुपए प्रदान किया गया था। प्रश्न संख्या 1 में पूछा गया था कि प्रथम पुरस्कार किसे दिया गया है, तो राइट आंसर आपका ए होगा, कुजू वन समिति को। दूसरा प्रश्न है आपका, हाल ही में झारखंड के पूर्व राज्यपाल वेद प्रकाश का निधन हो गया है। वेद प्रकाश किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में झारखंड में राज्यपाल के रूप में योगदान दिए? ऑप्शन है आपका हेमंत सोरेन, दूसरा ऑप्शन है आपका बाबूलाल मरांडी, तीसरा ऑप्शन है आपका शिबू सोरेन और डी आपका अर्जुन मुंडा। संबंधित तथ्य देखते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो पूर्व राज्यपाल थे वेद प्रकाश मारवाहा, उनके बारे में बात करते हैं, जिनका निधन गोवा में अठारह सॉरी 87 ईयर्स के एज में उनका हो गया है। झारखंड में राज्यपाल के रूप में उन्होंने 12 जून 2003 से 9 दिसंबर 2004 के बीच में कार्य किया था। इसके अलावा 1985 से 1988 के बीच में वो दिल्ली पुलिस के कमिश्नर भी रहे थे और साथ ही आपका Shri Marwaha national security guard के महानिदेशक भी बने। इसके अलावा झारखंड के राज्यपाल के अलावा दो अन्य रा-, राज्यों के भी राज्यपाल रहे थे, मणिपुर और मिजोरम के भी राज्यपाल के रूप में उन्होंने कार्य किया था। प्रश्न जो पूछा गया था आपका कि किनके कार्यकाल में मुख्यमंत्री के कार्यकाल में राज्यपाल रहे थे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अर्जुन मुंडा जो भारतीय जनता पार्टी से पहली बार आपका मुख्यमंत्री बने थे 18 मार्च 2003 से 2 मार्च 2005 के बीच में, तो उन्हीं के कार्यकाल में ये राज्यपाल के रूप में योगदान दिए थे। तो इसका राइट आंसर होगा आपका D, Arjun Munda. Right answer आपका इसका डी होगा। प्रश्न संख्या तीन है आपका, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट के अनुसार झारखंड में केंद्र सरकार के लक्ष्य के तहत किस वर्ष तक 33% हरियाली का लक्ष्य दिया गया है? ऑप्शन है आपका 2023 तक, 2022, 2025 और 2024। बात करें अगर हम इस रिपोर्ट के बारे में तो 2019 में झारखंड में कुछ बढ़ोतरी हुआ था वन क्षेत्र में, आप यहाँ पर देख सकते हैं अंठावन वर्ग किलोमीटर की बढ़ोतरी हुई है। इस रिपोर्ट में आपका 2013 से सॉरी 2003 से लेकर 2019 तक के डाटा दिया गया है कि राज्यवार कितनी बढ़ोतरी हुई है आपका एक वर्ष में वन क्षेत्र में, और साथ ही एक लक्ष्य भी दिया गया है केंद्र सरकार के द्वारा कि झारखंड राज्य को 2022 तक वर्तमान में अगर हम बात करें उनतीस पॉइंट सड़सठ प्रतिशत वन क्षेत्र है। अगर वृक्षावरण को भी जोड़ दें इसमें तो तैंतीस पॉइंट इक्कीस प्रतिशत आपका कुल वन क्षेत्र हो जाता है। और इसमें केंद्र सरकार की ओर से जो लक्ष्य दिया गया है कि 2022 तक 33% हरियाली का लक्ष्य झारखंड को दिया गया है। तो इसमें पूछा गया था कि 33% कब तक का लक्ष्य है, तो 2022 तक। राइट आंसर इसका बी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट के अनुसार झारखंड में 2003 से 2019 के दौरान 2013 में कितने वर्ग किलोमीटर में वन क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई है? अभी हमने बताया था कि जो 2017 का रिपोर्ट जारी किया गया है उसमें 2003 से लेकर 2019 के हर साल का हर राज्य के लिए कितना बढ़ोतरी हुई है, घटोतरी हुई है, उनके बारे में विवरण दिया गया है। तो यहाँ पर जो पूछा जा रहा है कि झारखंड में 2013 में वन क्षेत्र की बढ़ोतरी हुई है तो कितना हुआ है? ऑप्शन है आपका अंठावन किलोमीटर, नौ सौ छियानवे किलोमीटर, 303 किलोमीटर, 520 किलोमीटर। जो रिपोर्ट था उसमें बताया गया था आपके कि 2013 में सर्वाधिक वन वृद्धि की दर्ज किया गया था झारखंड में, जो कि आपका चार सौ छियानवे वर्ग किलोमीटर की बढ़ोतरी हुई थी। 2009 में बढ़ोतरी जो यह हुआ था आपका 303 वर्ग किलोमीटर हुआ था। तो यह जो पूछा गया था आपका 2003 में, इस प्रश्न को अच्छे से समझिएगा। तो राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? बी होगा, चार सौ छियानवे किलोमीटर की बढ़ोतरी हुई है वन क्षेत्र का इस रिपोर्ट के अनुसार।
प्रश्न संख्या पांच है आपका, हाल ही में झारखंड के किस जिले में 250 किलो सोने की भंडार वाले एक और खान पाया गया है? ऑप्शन है आपका रांची, बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, धनबाद। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? पूर्वी सिंहभूम, क्योंकि पूर्वी सिंहभूम के में जिले के भीतर डारी में ये खान पाया गया जहां पर 250 किलो सोने का भंडार है। इसकी नीलामी की भी तैयारी की जा रही है। इससे उम्मीद है कि राज्य सरकार को करीब 120 करोड़ रुपए की आमदनी होगी। तो इस आधार पर प्रश्न संख्या पांच का राइट आंसर सी होगा, पूर्वी सिंहभूम। नेक्स्ट है आपका प्रश्न संख्या छह, जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान कहां पर स्थित है? ऑप्शन है आपका बोकारो, धनबाद, रांची, पलामू। तो इसका सही आंसर होगा आपका ए, बोकारो। अब ये चर्चा में क्यों आया? चर्चा में आने का रीजन है यहाँ पर एक रामेश्वरी नाम की शेरनी थी जिसका 18 साल की एज में उसका निधन हो गया है। वो ये आपका हाइब्रिड शेरनी आपका केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण के अनुमोदन के बाद 12 दिसंबर 2008 को मैत्री बाग चिड़ियाघर से भिलाई से जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान लाया गया था। प्रश्न में ये पूछा भी जा सकता है कि कहां पर से ये शेरनी को लाया गया था, तो मैत्री बाग चिड़ियाघर भिलाई से ये लाया गया था। जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान जो बोकारो में स्थित है। इस शेरनी का जन्म जो हुआ था आपका रामेश्वरी नाम का 10 अप्रैल 2002 को भिलाई में हुआ था। तो प्रश्न संख्या छह का सही उत्तर होगा ए, बोकारो। प्रश्न संख्या सात है आपका, झारखंड के किस मेडिकल कॉलेज को अपग्रेड कर चिकित्सा विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है? एक बहुत ही प्रमुख न्यूज है, इसको ध्यान में आपको रखना है। इसमें क्या हो रहा है कि झारखंड में अभी तक एक भी मेडिकल यूनिवर्सिटी नहीं था, चिकित्सा विश्वविद्यालय एक भी नहीं था। सारे जो मेडिकल कॉलेजेस थे लेकिन किसी अदर यूनिवर्सिटी, सामान्य यूनिवर्सिटी के साथ वो अपग्रेड अफिलेटेड थे, संबंधित थे। लेकिन अब अपना झारखंड का एक चिकित्सा विश्वविद्यालय भी स्थापित होगा। ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है MGM medical college and hospital Jamshedpur, B option है आपका Pataliputra medical college, C option है आपका Rajendra institute of medical sciences. तो इसका सही उत्तर होगा आपका सी, क्योंकि Rajendra institute of medical sciences को as a first medical university के तौर पर स्टेटस दिया जाएगा, अपग्रेड किया जाएगा। पहले ये मेडिकल कॉलेज था, हॉस्पिटल था आपका, अब इसे एक मेडिकल यूनिवर्सिटी के तौर पर स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट है आपका प्रश्न संख्या आठ, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार झारखंड की बेरोजगारी दर कितना है? ऑप्शन है आपका चौवालीस पॉइंट पांच प्रतिशत, छप्पन पॉइंट दो प्रतिशत, उनसठ पॉइंट दो प्रतिशत या फिर पचहत्तर प्रतिशत।
हाल ही में centre for monitoring Indian economy CMIE जो कि एक स्वतंत्र संस्था है और विभिन्न आंकड़े के आधार पर यह रिपोर्ट जारी करती है, तो बेरोजगारी की भी रिपोर्ट इसके द्वारा जारी किया गया है जब से लॉकडाउन प्रारंभ हुआ था, तो मई तक का रिपोर्ट में जारी किया गया था। इसमें बताया गया कि बेरोजगारी दर किस तरह से बढ़ा या घटा, राज्यों की क्या स्थिति थी, पूरे देश का क्या स्थिति था, उन सारे के बारे में विवरण दिया गया है। रिपोर्ट में सबसे ज्यादा जो बेरोजगार वाला राज्य बताया गया झारखंड को, जहां पर उनसठ पॉइंट दो प्रतिशत, आप देख सकते हैं ग्राफ में यहाँ पर दिखाया गया है। फरवरी से तो मार्च तक आपका सामान्य रहा, थोड़ा बहुत घटी भी बेरोजगारी, लेकिन मार्च से अप्रैल के बीच में आप देखिए बेरोजगारी बढ़ा बहुत ज्यादा। अप्रैल के बाद मई में भी बहुत ज्यादा बेरोजगारी बढ़ ही रहा है, अभी भी बढ़ रहा है। और इसका रीजन है अर्थव्यवस्था बंद हो चुकी थी लॉकडाउन में, अभी धीरे धीरे खुल रहा है, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं आपका दूसरे राज्य में जाके काम कर रहे थे, अब ये झारखंड में वापस आ रहे हैं। तो बेरोजगारी ऑलरेडी पहले से झारखंड में था, अब ये वापस आने की वजह से और ये बेरोजगारी बढ़ चुका है। उसके बाद बिहार का नंबर आता है छियालीस पॉइंट दो प्रतिशत के साथ। यहाँ पर लेकिन एक देखने को मिल रहा है कि अप्रैल से मई के बीच में बेरोजगारी दर न घटा है और न ही बढ़ा है, सामान्य रहा है। दिल्ली में फरवरी से अप्रैल तक तो सामान्य रहा, थोड़ा बहुत बढ़ा, लेकिन अप्रैल से मई के बीच में बहुत ज्यादा बढ़ोतरी हुई है, चौवालीस पॉइंट नौ प्रतिशत चला गया है। पंजाब में भी यही स्थिति हुआ, अप्रैल से मई के बीच में आप यहाँ पर देख सकते हैं टोटल आपका तीस प्रतिशत की वृद्धि हुई थी, तो अभी वर्तमान में तैंतीस पॉइंट छह प्रतिशत आपका बेरोजगारी दर है। तमिलनाडु में एक यहाँ पर गिरावट दर्ज किया गया है, मार्च से अप्रैल के बीच में ये बढ़ा, लेकिन आपका अप्रैल से मई के बीच में यहाँ पर सोलह पॉइंट आठ प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है, मतलब कि बेरोजगारी वहां पर घटी है। इसका मुख्य कारण है क्योंकि तमिलनाडु में बहुत सारे बाहर से लोग आके काम करते थे, अब वो अपने वापस राज्य चले गए, इसलिए वहां पर बेरोजगारी दर आपका कम हुआ है। और यहाँ पर देख सकते हैं आपका वर्तमान में अभी तमिलनाडु में तैंतीस प्रतिशत आपका बेरोजगारी दर है। यहाँ पर पूछा गया था झारखंड का, तो झारखंड का उनसठ पॉइंट दो प्रतिशत सबसे ज्यादा है आपका बेरोजगारी दर। प्रश्न संख्या नौ है आपका, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार देश के सर्वाधिक बेरोजगारी वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपका बिहार, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड। तो अभी हमने बताया था झारखंड में पूरे देश में सबसे ज्यादा बेरोजगारी दर है उनसठ पॉइंट दो प्रतिशत के साथ पहले स्थान पर है। तो राइट आंसर इसका आपका डी है। एक चीज ध्यान रखिएगा, ये सारे कोविड नाइनटीन कोरोना वायरस के प्रकोप की वजह से जब अर्थव्यवस्था बंद हो चुकी थी, आपको याद होगा मार्च के लास्ट वीक में तेईस मार्च से लॉकडाउन प्रारंभ हुआ था, तेईस मार्च से अप्रैल मई तक रहा है आपका, और ये जून से आपका कुछ कुछ खुला है, अर्थव्यवस्था भी खुली है, तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में ये कम हो।
प्रश्न संख्या दस है आपका, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार झारखंड के ग्रामीण क्षेत्र में बेरोजगारी दर कौन से स्थान पर है? ऑप्शन है आपका पहला स्थान, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा स्थान। जो ये सी एम ई आई का जो रिपोर्ट जारी किया गया था उसी में इसके बारे में विवरण दिया गया था। हर जी हर राज्य का उसके ओवरऑल क्या स्थिति है, देश का क्या स्थिति है, ग्रामीण क्षेत्र के और शहरी क्षेत्र में क्या स्थिति है, तो झारखंड के बारे में भी बताया गया। तो झारखंड तो ओवरऑल देखा आपने देखा कि उनसठ पॉइंट दो प्रतिशत आपका बेरोजगारी दर है। अब बात करते हैं ग्रामीण क्षेत्र का। तो ग्रामीण क्षेत्र के मामले में देश में पहले स्थान पर झारखंड ही है। ग्रामीण क्षेत्रों में झारखंड में पचपन पॉइंट एक फीसदी बेरोजगारी आंकी गई है, जो कि राष्ट्रीय औसत जो कि इक्कीस पॉइंट छह फीसदी के मुकाबले ढाई गुना हमारे राज्य का ज्यादा है। शहरी बेरोजगारी का अगर हम बात करें तो शहरी बेरोजगारी के मामले में झारखंड पुडुचेरी के पचहत्तर फीसदी बेरोजगारी के बाद सत्तर पॉइंट दो फीसदी के साथ देश में दूसरे नंबर पर है। मतलब कि पहले स्थान पर पुडुचेरी है और दूसरे स्थान पर झारखंड है। झारखंड में शहरी क्षेत्र में बेरोजगारी सत्तर पॉइंट दो फीसदी है। मतलब आप देख सकते हैं कितनी ज्यादा बेरोजगारी बढ़ चुकी है और पुडुचेरी में तो पचहत्तर फीसदी है। अगर राष्ट्रीय औसत का बात करें तो भारत में जो चौबीस पॉइंट दो फीसदी की तुलना में झारखंड में तिगुना शहरी बेरोजगारी है। बिहार में जो शहरी बेरोजगारी वर्तमान में है सिर्फ सैंतीस पॉइंट नौ फीसदी है। इस आधार पर प्रश्न संख्या दस का जो सही उत्तर होगा, ग्रामीण क्षेत्र के बारे में पूछा गया था, तो ग्रामीण क्षेत्र में पचपन पॉइंट एक प्रतिशत के साथ पहले स्थान पर है आपका झारखंड। इस तरह से आज का प्रश्न आपका दस प्रश्न हमने डिस्कस कर लिया है। इनिशियल में ही हमने बताया इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम पर उपलब्ध होगा। टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किए हैं तो जरूर ज्वाइन कीजिएगा, उसका लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हमारे जेएसएससी जेपीएससी के ऑनलाइन क्लासेस टेस्ट सीरीज प्रारंभ हो चुके हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, चूंकि अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत ज़्यादा क्लासेस आप नहीं कर सकते हैं सेंटर पर, तो अभी हमारे लिए ये सुविधा दी गई है। यहाँ पर आपको फेस टू फेस जो क्लासेस प्रोवाइड किए जाते हैं कोचिंग सेंटर में, उसी तरह से क्लासेस यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, जहाँ पर आपको हर चीज़ दिए जाएंगे, स्टडी मटेरियल से लेके क्लासेस से लेके हर चीज़ आपका यहाँ पर रहेगा। आप सिर्फ अगर स्टडी मटेरियल भी परचेस करना चाहते हैं तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करें या फिर हमारे ऑनलाइन स्टोर से डायरेक्ट आप ऑर्डर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone. और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो जरूर से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब अभी तक चैनल को नहीं किए हैं तो जरूर करेंगे। Thank you.